Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज लेकर आई हूँ मैं आपका जो सेकंड चैप्टर हमने स्टार्ट किया था class 9th का, और चैप्टर का नाम था क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं। सो यस, इसी चैप्टर का आज हम एक टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है विलयन क्या है। सो लास्ट क्लास में हमने मिश्रण के बारे में जाना था कि मिश्रण क्या होता है। आज हम जानेंगे कि ये विलयन यानी Solution क्या है। तो क्या आप सभी तैयार हैं? यदि तैयार है तो चलिए भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने के पहले क्यों ना हम थोड़ा हमारे चैनल के बारे में जान लें। सो, यदि क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक बेटा आप किसी भी क्लास में है, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स परचेज नहीं करना है और ना ही किसी तरीके की कोई पेमेंट करना है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ साथ हम पांच State Board कवर करते हैं, जैसे UP board, bihar board, mp board, Delhi board, Rajasthan board. और हमारे चैनल पर सारी ही क्लासेस आपको अरेंज फॉर्मेट में मिलती है, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम आप सभी का करवाते हैं कवर। साथ ही साथ बच्चे कहते हैं कि मैम जितनी भी चीज़ें आप पढ़ाते हो इसके लिए हमें नोट्स कहाँ से मिलेंगे। सो बेटा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ एक लिंक मिलेगी जहाँ से आप ई नोट्स और ई बुक जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। सो इसी अच्छी सी बात से आप फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को कि विलयन क्या है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले तो लाइक शेयर ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आपने इसके पहले वाला टॉपिक भी बेटा अगर नहीं पढ़ा है तो वो भी इंपॉर्टेंट है। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि वहीं पर मैंने आपको पदार्थ के बारे में बताया था। चैप्टर का नाम ही है कि क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, और यदि हमें पदार्थ के ही बारे में नहीं पता है तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगी ना। आपको लगेगा मैम ये विलयन क्या होते हैं, Solution क्या होते हैं, कहाँ से क्या निकल कर आया है। सो यदि आप इस तरीके से परेशान नहीं होना चाहते हैं तो इसके पहले वाली वीडियो ज़रूर देखना, जहाँ मैंने आपको बताया है कि जो पदार्थ होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्योर और एक होता है इम्प्योर, यानी एक होता है शुद्ध पदार्थ और एक होता है अशुद्ध पदार्थ। क्लियर? सो अब इसी के साथ आगे बढ़ते हैं हम। अभी शुद्ध अशुद्ध, जिसमें से मैंने मिश्रण वाला पार्ट ही आपको पढ़ाया है, अशुद्ध में समांगी विषमांगी सब हो चुका है। अब मैं उसके नेक्स्ट पॉइंट पे आऊंगी। और यस, जिनको लग रहा है कि मैम एलिमेंट्स या कंपाउंड कब पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे बेटा, सीक्वेंस में चल रहे हैं। ओके, सो विलयन क्या है इसे हम जानते हैं, what is a solution. So विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है। अब ये मत कहना कि मैम समांगी मिश्रण क्या है, वो तो हमने लास्ट क्लास में ही कुछ एग्जाम्पल से जाना था।
सिंपली अगर मैं आपको बोलूं, जैसे मैंने पानी लिया, अगर मैं उसको शुगर, पानी में शुगर को मिलाती हूँ, मैंने एक ग्लास पानी लिया है और अगर मैंने एक चम्मच उसमें शुगर जो है डाली है और उसे आपस में मिलाया है तो हमें अच्छे से पता है कि वो आपस में मिल जाएगा। और वही मैंने एक ग्लास पानी लिया है और उसमें मैंने सैंड डाला है या रेत डाली है या फिर सॉइल या मिट्टी डाल दी है, तो हम अगर उसको मिलाएंगे तो हमें पता है कि वो उस तरीके का Solution या विलयन हमें नहीं देगा। यानी कि हम ऐसा कहेंगे कि रेत पानी में नहीं घुल सकती, ना ही मिट्टी घुल सकती है। सो, हमने जाना था कि जो हमारा जैसे नमक, पानी या शुगर वाला जो एग्जाम्पल है वो समांगी में जाएगा और विषमांगी में कौन सा जाएगा, जैसे पानी में रेत का डालना, पानी में मिट्टी का रहना, तो ये किस में जाता है, विषमांगी। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सो मैम ये विलयन क्या होते हैं, तो बेटा ध्यान से सुने, आपको ये अति लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय या आ, बोल सकते हैं लघु उत्तरीय में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो दो या दो से अधिक, क्या कहा है मैंने कि दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण ही क्या कहलाता है, विलयन कहलाता है। सो विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण है। आप प्रतिदिन बहुत प्रकार के विलयनों को देखते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा है, सुबह से लेकर शाम तक गर्मी का समय अब आ चुका है, या अगर हम जनरली भी बात करें सो यस विलयन को हम प्रतिदिन किसी न किसी रूप में देखते ही हैं। नींबू जल, सोडा जल आदि ये सब क्या होते हैं भाई, सो ये सारे के सारे होते हैं बेटा विलयन, यानी कि ये होते हैं Solution. पॉइंट समझ में आया? नींबू जल, सोडा जल आदि विलयन के ही एग्जाम्पल होते हैं, विलयन के ही उदाहरण हैं। प्रायः हम एक विलयन को ऐसे तरल पदार्थ के रूप में विचार करते हैं जिसमें ठोस, द्रव या गैस मिले हों, लेकिन प्रकृति में यानी नेचर में ठोस विलयन मिश्र धातु और गैसीय विलयन जो है वो वायु भी होते हैं। समझ पाए? हमने क्या देखा, प्रायः या जनरली अगर हम बात करें बेटा, सो हम एक विलयन यानी Solution को हमेशा किसके रूप में देखते हैं, तरल के रूप में, है ना, तरल पदार्थ के रूप में करते हैं, इसका के रूप में विचार करते हैं। जिसमें भी अगर बेटा मैं बात करूं तो जैसे ठोस हो गए, द्रव हो गए या गैस मिले होते हैं। लेकिन अगर हम हमारी प्रकृति में इसके बारे में बात करेंगे तो ठोस विलयन जो है वो मिश्र धातु और गैसीय विलयन में वायु भी शामिल होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट आते हैं, एक विलयन के कणों में समांगिकता होती है। क्या होती है भाई? जो विलयन के कण होते हैं ना बेटा, यानी कि जो Solution में पार्टिकल्स होते हैं ना, उनमें क्या होती है, समांगिकता होती है। और उदाहरण के लिए जैसे नींबू जल का स्वाद सदैव कैसा होता है, समान होता है। क्या बोला है? समांगिकता मतलब ये समान रूप से मिले होते हैं। जैसे नींबू पानी की अगर हम बात करेंगे तो इसका स्वाद कैसा होता है, हमेशा या सदैव इक्वल ही होता है, समान होता है उसकी समांगिकता के कारण। ये बेसिकली हमें दर्शाता है या हमें बताता है कि इस विलयन में चीनी और नमक के कण समान रूप से क्या है, वितरित होते हैं। बिल्कुल सही कहा है। सो विलयन के बारे में हमने थोड़ी सी कहानी, थोड़ी सी चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस किया है कि विलयन क्या होता है, इसका समांगी मिश्रण से क्या लेना देना है, और इसी के साथ साथ हमने एग्जाम्पल की हेल्प से भी इसे जाना। बात समझ में आई ना? ओके, सो नेक्स्ट आते हैं अब हम अगली कहानी को पढ़ने के लिए अब यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है, इसे भी जाने। तो मैम यहाँ अब हमें किसे जानना है? सो, जब भी हम एनसीईआरटी पढ़ेंगे ना बेटा, तो हमारी जो एनसीईआरटी की बुक है सो उसमें हमें कई जगह पर इस तरीके के पॉइंट्स मिलेंगे कि इसे भी जाने या ये समझे, ताकि ये ये बेसिकली हमारी नॉलेज के लिए ही है, हम इसे छोड़ नहीं सकते हैं। इसके पहले वाले चैप्टर में भी मैंने ये पार्ट करवाया था, सो इसमें भी मैं ये ये वाला पार्ट में करवाऊंगी। तो सुने, मिश्र धातुएं क्या होती हैं इसके बारे में हम जानते हैं। तो ये धातुओं के समांगी मिश्रण होते हैं। बिल्कुल सही कहा है कि ये क्या होती हैं भैया, धातुओं की यानी कि बेटा जो मेटल्स होते हैं ना, इनकी क्या है भाई, समांगी मिश्रण होते हैं, जिन्हें भौतिक क्रिया के द्वारा अवयवों में पृथक नहीं किया जा सकता। अवयव में यानी कि हिस्सों में यानी कि भागों में हम अलग नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी मिश्र धातुओं को क्या माना जाता है, मिश्रण माना जाता है। क्लियर? तो हमने क्या देखा कि ये धातुओं के समांगी मिश्रण होते हैं जिन्हें भौतिक क्रिया के द्वारा अवयवों में पृथक नहीं किया जा सकता, हिस्सों में नहीं बांटा जा सकता बेटा, लेकिन फिर भी मिश्र धातुओं को हम क्या बोलते हैं, मिक्सचर ही बोलते हैं, यानी कि बेटा इसे भी हम मिश्रण ही बोलते हैं, क्योंकि ये अपने घटकों के गुणों को दर्शाते हैं। जिन घटकों से ये मिलकर बने होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज को ही ये हमें क्या करते हैं, बताते हैं, और पृथक पृथक संगठन रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल किसी भी मिश्र धातु के बारे में बात करें तो ये अलग अलग चीजों से मिलकर बने होते हैं। फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए हमें दिख रहा है पीतल। पीतल की बात करें तो ये जिंक और कॉपर से मिलकर बना होता है। जिंक का परसेंट हम लगभग कितना बोल सकते हैं, थर्टी परसेंट, एंड कॉपर का परसेंट हम लगभग कितना बोल सकते हैं, सेवेंटी सेवेंटी परसेंट। तो हमने जाना कि जिंक और कॉपर से मिलकर ही क्या बनता है, पीतल बनता है। समझ पाए? और यस, ये क्या होती है, मिश्र धातुएं होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मेटल्स की ही अगर मैं बात करूं बेटा, है ना, ये मिश्र धातु अलग है और मेटल्स, नॉन मेटल्स, मेटलॉइड्स ये भी कैसे होते हैं, अलग होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं तत्वों की ही बात करूं, यहाँ पर आपके कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर कर देती हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। सो अगर मैं आपको बताऊं तत्वों के बारे में यानी एलिमेंट्स के बारे में, सो तीन तरीके के एलिमेंट्स बेसिकली तीन तत्वों में हमें टोटल कितने तत्वों को पढ़ना होता है, 118 तत्वों को पढ़ना होता है, जो तीन पार्ट में बटे हुए होते हैं। तीन पार्ट में कैसे बटे होते हैं, इसमें से कई सारे एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जो धातुएं हैं, कुछ अधातुएं हैं और कुछ उपधातुएं होती हैं, यानी कुछ मेटल्स हैं, कुछ नॉन मेटल्स हैं एंड कुछ मेटलॉइड्स होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे मैम कि ये metals, non metals and metalloids में क्या डिफरेंस है, तो बेटा बस थोड़ा सा रुको, मैं आपको पढ़ाऊंगी धातु, मैं आपको इसमें अधातु भी पढ़ाऊंगी एंड वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, मैं इसमें आपको उपधातु भी पढ़ाऊंगी। सो यस, मैं आपको धातु, अधातु, उपधातु तीनों ही चीजें पढ़ाऊंगी, ठीक है। सो हमने मिश्र धातु तो यहाँ पर जान ली कि ये मिश्रण के रूप में क्यों है और मिश्र धातु किन अलग-अलग संगठकों से मिलकर बनी होती है, किन-किन चीज़ों का ये संगठन है, जिनमें से एक छोटू से एग्जाम्पल से हमने ये चीज़ जानी। नाउ अगर आपको ये जानना है धातु, अधातु और उपधातु में क्या अंतर होता है, सो बेटा उसके लिए थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। ये एलिमेंट्स में ही है, एलिमेंट्स क्या होते हैं सब मैं आपको बताऊंगी, लेकिन सही वक्त आने पर। अभी हमारा वो पार्ट चल ही नहीं रहा है। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं। किसी विलयन को दो भागों में विलायक और विलय में बांटा जाता है, बिल्कुल सही कहा है। क्या कहा है कि किसी विलयन को दो भागों, विलायक और विलय में बांटा जाता है। विलयन का वह घटक जिनकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है, जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है उसे क्या बोलते हैं? विलायक बोलते हैं। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? विलयन का वह घटक जिनकी मात्रा दूसरे से कैसी होती है भाई? अधिक होती है, उसी को जो दूसरे घटक को विलयन में क्या करता है, मिलाता है, उसी को हम क्या कहते हैं? विलायक। बेसिकली आप सिंपली ध्यान रखिएगा कि जो Solution होता है यानी कि जो विलयन होता है ये दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, एक विलय होता है और एक विलायक होता है। मैम विलय और विलायक में किसकी मात्रा ज़्यादा होती है? विलायक की मात्रा ज़्यादा होती है। और विलय को किस में डाला जाता है? विलायक में। सो हमने क्या देखा, मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ से समझाती हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने ली कोई एक ग्लास, हमने ली ये एक ग्लास, मान लो कि ये क्या है भाई, ग्लास है, ठीक है। और इसमें क्या भरा पड़ा हुआ है, तो हमने जाना कि इसमें है पानी, ठीक है, इसमें है पानी। और इस पानी में मैंने क्या बोला है, क्या ले रहे हैं हम, शक्कर ले रहे हैं। इस पानी में हमने क्या मिलाया, शक्कर। अब एक बात बताओ, जब पानी में शक्कर को मिलाओगे तो ये आपको क्या देगा, ये दोनों आपस में मिलकर आपको क्या देंगे, विलयन यानी कि Solution देंगे। इनके मेल से ही क्या बनेगा, विलयन यानी Solution. लेकिन मैम यहाँ तो ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है, ये विलायक कहाँ से आ गया, ये विलय कहाँ से आ गया। सो बेटा ध्यान से सुनेंगे, विलय और विलायक कहीं दूर से नहीं आए हैं, इसी का पार्ट, इसी का हिस्सा, इसी का भाग है। जैसे हमने देखा यहाँ पर जो पानी है वो एक्चुअली में किसका काम कर रहा है, सो ये काम कर रहा है बेटा विलायक का, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है Solution में किसकी क्वांटिटी, किसकी मात्रा ज्यादा होगी, सो वो होगी सॉल्वेंट की यानी विलायक की। और शक्कर यहाँ पर किसका काम कर रही है, सो बेटा वो काम कर रही है विलय का। क्लियर, किसका काम कर रही है, विलय का।
सो विलायक और विलेय से मिलकर ही क्या बनता है? विलयन यानी Solution. बेटा इंग्लिश में ये सॉल्यूट होता है और विलायक होता है सॉल्वेंट। सॉल्यूट की क्वांटिटी सॉल्वेंट के कंपैरिजन में कैसी होती है? ऑब्वियस सी बात है कम है, और हम सॉल्यूट को ही किसमें डालते हैं? सॉल्वेंट में डालते हैं। सो ये थी इसकी कहानी जो यहाँ पर हमने जाना कि विलयन का वह घटक जिनकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है, जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है, भाई वही क्या कहलाता है? विलायक कहलाता है। और विलयन का वह घटक प्रायः कम मात्रा में होता है जो कि विलयन में घुला होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं बेटा? विलय कहते हैं। कोई कंफ्यूजन? सारे पॉइंट्स क्लियर? चलिए अब आते हैं नेक्स्ट, हम कुछ एग्जाम्पल्स इसके बारे में और जानते हैं ताकि एग्जाम में अगर हमें विलय, विलयन के बारे में कुछ पूछा जाए या हमसे विलायक के बारे में कुछ पूछा जाए तो हम कुछ एग्जाम्पल्स लिखकर अच्छा स्कोर कर सकें। सो होता यह है कि चीनी और जल का विलयन एक तरल घोल में ठोस का उदाहरण है, बिल्कुल सही कहा है। है तो ये तरल घोल, लेकिन ये इसमें ठोस का उदाहरण है। क्यों? क्योंकि इसमें चीनी किसके रूप में है? विलय के रूप में, और इसमें पानी किसके रूप में है? विलायक के रूप में। अभी मैंने आपको बताया था चीनी और जल का विलयन एक तरल घोल में ठोस का उदाहरण है। पहले तो हमने ये जाना, फिर हमने ये जाना कि इसमें चीनी विलय है और जल किसका काम कर रहा है? विलायक का। आयोडीन और अल्कोहल का विलयन जिसमें, जिसे टिंचर आयोडीन के नाम से जाना जाता है, इसमें आयोडीन की मात्रा ऑब्वियस सी बात है कम है, सो आयोडीन यहाँ पर विलय का काम करेगा और वहीं अल्कोहल की बात करेंगे सो वो एक विलायक का काम करेगा। किसका? विलायक का। वातयुक्त पेय जैसे सोडा जल हो गया, कोक इत्यादि तरल विलयन में गैस के रूप में होते हैं। ये तरल विलयन में किसके रूप में होते हैं? गैस के रूप में। इनमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो विलय है और जल किसके रूप में होगा? विलायक के रूप में। सो यस, यहाँ होते हैं आपके सारे पॉइंट्स इसको लेकर क्लियर। आपको कुछ एग्जाम्पल्स मैम ने बताए हैं जो आपके एनसीईआरटी में दिए हैं। कुछ और चीजें भी जानते हैं, जैसे वायु गैस में गैस का विलयन है। वायु की अगर बात करें तो भैया ये वायु गैस में गैस का ही क्या है? विलयन है। ये मुख्यतः दो घटकों जैसे ऑक्सीजन की बात करें 21%, नाइट्रोजन की बात करें सो आपको भी पता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे वायुमंडल में नाइट्रोजन का परसेंट कैसा होता है? ज़्यादा। कितना परसेंट होता है बेटा? 78% होता है। सो हमने जाना कि यह मुख्य दो घटकों किन से, ऑक्सीजन 21% और नाइट्रोजन 71% का समांगी मिश्रण है। नाइट्रोजन को वायु का विलायक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि अगर हम वायु की बात करें तो उसमें ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, सो वो नाइट्रोजन गैस ही होती है। सो नाइट्रोजन गैस यहाँ विलायक का काम कर रही है और वायु में दूसरी गैसें बहुत कम मात्रा में उपलब्ध होती हैं। बिल्कुल सही कहा है कि नाइट्रोजन को वायु का विलायक कहा है, लेकिन इसी के साथ साथ जितनी भी दूसरी गैसें हैं तो दूसरी गैसें बहुत कम मात्रा में ही उपलब्ध होती हैं, बिल्कुल न के बराबर होती हैं।
लेकिन विलायक का काम कौन कर रहा है वो हमने यहाँ जाना। सो वायु गैस में गैस का विलयन है और ये मुख्यतः दो घटकों ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का समांगी मिश्रण है। नाइट्रोजन को वायु का विलायक कहा जाता है और बाकी सारे गैसेस जो होती हैं जैसे ऑक्सीजन तो 21% है, लेकिन अदर गैसेस का परसेंट कैसा होता है, बहुत कम होता है। ओके, दैट्स इट। अब हम आते हैं आगे की तरफ और यहाँ से इतना पढ़ने के बाद, इतना पूरा पढ़ने के बाद क्या लगता है यहाँ पर विलय एक्चुअली में बेटा आप किसे कहोगे? क्या लगता है विलय एक्चुअली में आप इसे किसे कहोगे? पूरा तो मैम ने आपको बता दिया, लाइन बाय लाइन बता दिया है, लेकिन क्या आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि इसमें विलय क्या होगा? विलायक तो स्पष्ट हो गया है। चलिए मैं इंतजार करूंगी और वहीं पर मुलाकात होगी। नेक्स्ट आते हैं अब हम विलयन के गुण की तरफ। सो फाइनली अब हमारा काम ये हो गया है कि मैम एक बात बताइए, विलयन की प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होती हैं, इनके क्या-क्या गुणधर्म होते हैं। तो देखो भाई, हर चीज़ की प्रॉपर्टीज़ है, इवन हमारी खुद की भी होती है। अब आप कहेंगे मैम हमारे गुण कैसे होते हैं, क्यों नहीं होते, और गुण हमेशा पॉजिटिव भी थोड़ी होते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं। तो हमारी भी प्रॉपर्टीज़ है, हर चीज़ की प्रॉपर्टीज़ है। मेरे सामने कैमरा है, उसकी खुद की भी प्रॉपर्टी होगी, इसी के साथ साथ लाइट्स, उसकी भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सो यस, Solution की भी कुछ प्रॉपर्टीज़ है जो हमें पढ़नी होंगी। सो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, यहाँ तक जितना भी पढ़ाया है सब आराम से मुझे बताते चलना कि यहाँ बैठ रहा है कि नहीं, कहीं कोई डाउट हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में पूछना, और चीज़ें क्लियर होती चल रही हैं तो वो भी पूछना। इसी बात पे भाई लाइक शेयर तो बनता है। बहुत मेहनत के बाद आप सभी से केवल एक ही चीज़ कही जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ नहीं करना है, शेयर करना है और लाइक करते हुए चलना है। ओके, सो विलयन के गुण, गुण जल्दी से सुनिएगा। विलयन एक समांगी मिश्रण है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा कि ये समांगी मिश्रण होता है। विलयन के कण जो व्यास की अगर हम बात करेंगे, इसमें एक नैनोमीटर या फिर ten to the power minus nine metre से भी छोटा होता है, या ये छोटे होते हैं, इसीलिए वे आंख से नहीं देखे जा सकते। बिल्कुल सही कहा है। अगर हम हमारी नग्न आंखों की बात करें या अनएडेड आइज की बात करें, सो हम उससे इन्हें नहीं देख सकते हैं, ये इतने ज़्यादा छोटे होते हैं। क्लियर? अगर हम वाटर लेंगे, पानी लेंगे, उसमें अगर हम शुगर को मिलाते हैं, सॉल्ट को मिलाते हैं, तो वो आसानी से उसमें मिल जाता है। देख सकते हैं क्या? नहीं देख सकते, क्योंकि वो इतने ज़्यादा छोटे हैं। अपने छोटे आकार के कारण विलयन के कण गुजर रही प्रकाश की किरणों को फैलाते नहीं हैं। अब आप कहेंगे कि मैम प्रकाश की किरण को फैलाया भी जाता है। जी हाँ, बिल्कुल फैलाया जाता है, लेकिन अगर पार्टिकल ज़रूरत से ज़्यादा छोटे हैं, बहुत छोटे हैं, सो लाइट रेज प्रकाश की किरण अगर उससे टकराएगी तो वो उसको स्कैटर नहीं कर पाएंगे, यानी कि फैला नहीं पाएंगे। अगर उसे फैला नहीं पाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर फैलाव हमें देखने को ही नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि उसके पार्टिकल्स कैसे हैं? छोटे छोटे। सो अपने छोटे आकार के कारण विलयन में पार्टिकल्स का जो साइज होता है, विलयन में सॉल्यूशन में पार्टिकल का जो साइज होता है वो इतना छोटा होता है जिन्हें हम हमारी नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, और इसी कारण से इसमें जो है प्रकाश नहीं पड़, पड़ पाता है और ये इसे फैला नहीं पाता, या जैसे प्रकाश पड़ेगा तो वो उसे फैला नहीं सकेगा। इसीलिए विलयन की अगर बात करेंगे इसमें प्रकाश का मार्ग दिखाई नहीं देता है। अब इस तरीके के क्वेश्चन पता है आपको कहीं ना कहीं देखने को मिल सकते हैं कि विलयन, निलंबन, इन सब में ऐसे कंपैरिजन में या कई बार ऐसे तुलना करके हमसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि प्रकाश किस में से जाता हुआ दिखाई देगा, किस में से नहीं जाता हुआ दिखाई देगा। कुछ कंडीशंस हमें दे देते हैं और फिर क्वेश्चन पूछते हैं। जैसे इसके पहले वाली क्लास में हमें एक्सपेरिमेंट में पूछा था, पूछा था कि नहीं याद करिए, पर मैंने आपसे क्या कहा था बेटा, हम इसे सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं तो हो सकता है कि आपको कुछ चीज़ें अभी एकदम से समझ में ना आए, लेकिन यस मैंने श्योरिटी दी थी कि जैसे इस चैप्टर के एंड तक हम पहुंचेंगे आपको ऑलमोस्ट सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि हम हर एक पार्ट से होकर गुजरेंगे ही। ओके, सो विलयन में प्रकाश का मार्ग नहीं देखा जा सकता। इसी के साथ छानने की विधि द्वारा विलेय के कणों को विलयन में से पृथक नहीं किया जा सकता है। अब छानन विधि का प्रयोग करके अगर हम सोचें कि विलयन में से हम इस विलेय के जो कण है पार्टिकल्स उसे अलग करें तो वो भी नहीं हो सकता है। विलयन को शांत छोड़ देने पर भी विलेय के कण नीचे नहीं बैठते हैं, ये इतने ज़्यादा छोटे होते हैं। अर्थात विलयन क्या होता है भाई, स्थायी नेचर का होता है। कैसा होता है? स्थायी होता है। हमने एक ग्लास पानी लिया, उसमें आधा चम्मच हमने सॉल्ट लिया, नमक लिया, उसे उसमें हमने आसानी से डाला और मिला दिया। आप मुझे बताओ पाँच दस मिनट बाद उस ग्लास में क्या हमें जो सॉल्ट है वो नीचे बैठा हुआ दिखाई देगा? विलेय या सॉल्यूट जो है वो बैठा हुआ दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा, क्योंकि ऐसा विलयन में नहीं होता है। तभी तो ये क्या है, समांगी मिश्रण होता है। समझ पाए? चलिए अब आते हैं अगली कहानी की तरफ। विलयन की सांद्रता को हम पढ़ने जा रहे हैं। हम जानेंगे कि भाई विलयन की सांद्रता क्या होती है, जिसके लिए हमें आवश्यकता होगी किसकी, क्रियाकलाप दो दशमलव दो, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको करवा कर रखा है। इसीलिए कहते हैं कि वन बाय वन करके हर एक चीज़ को पढ़ा करो। अगर आप में से किसी ने फर्स्ट इसके पहले वाली वीडियो नहीं देखी होगी तो अब वो सोचते रह जाएंगे पूरे टाइम कि मैम क्या हुआ था क्रियाकलाप दो दशमलव दो में, और जिन्होंने पढ़ा होगा उन्हें पता होगा आंसर्स के साथ कि हाँ भाई क्रियाकलाप दो दशमलव दो में क्या हुआ था। सो इसमें हमने देखा कि समूह अ और समूह ब के पास एक ही पदार्थ के विभिन्न आभाओं के रंगों के हमें क्या मिले थे, विलयन मिले थे। बिल्कुल सही कहा था। और हम लोग जानते हैं कि विलयन में पृथक पृथक मात्रा में विलायक और विलेय पदार्थ होते हैं। हाँ, हमें पता है कि अगर हम एक सॉल्यूशन की बात करते हैं या एक विलयन की बात करते हैं तो इसमें अलग अलग मात्रा, अलग अलग क्वांटिटी में विलायक और विलेय पदार्थ होते हैं। विलेय और विलायक की अगर बात करें वो समान मात्रा में होते हैं तो नहीं। एक ग्लास पानी और हमने देखा आधा चम्मच शक्कर या फिर नमक या एक चम्मच, तो इनकी मात्रा कैसी है, अलग अलग है और ये आसानी से इसमें क्या होगा, घुल जाएगा। विलयन में मौजूद विलेय पदार्थ की मात्रा के आधार पर इसे तनु, सांद्र या संतृप्त घोल कहा जा सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन। क्या कह रहे हैं बेटा, अब यहाँ पर नई नई चीजें ऐड होंगी और आपको पता चलेगा। तो सुनो, होता यह है कि विलयन में मौजूद जो विलेय पदार्थ होते हैं, विलेय पदार्थ बोले तो जिनकी मात्रा कैसी होती है, कम। बात चल रही है सॉल्यूट की, सो विलेय पदार्थ की मात्रा के आधार पर इसे तनु, सांद्र या संतृप्त घोल भी कहा जा सकता है। इसी के साथ साथ तनु और सांद्र की अगर बात करें तो ये कहीं ना कहीं एक दूसरे के तुलनात्मक शब्द होते हैं, तुलना वाले शब्द हैं। अब क्रियाकलाप दो दशमलव दो में समूह अ द्वारा प्राप्त विलयन समूह ब की तुलना में कैसा है, तनु है। समूह अगर हम अ की बात करेंगे, जैसे हमने वहां पर चार ग्रुप्स डिवाइड किए थे, जहां सबसे वाले में क्या था, कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल थे, और सेकंड वाला जो ग्रुप था ब वाला, उसमें हमने एक चम्मच कॉपर सल्फेट को लिया था। और हमसे यहाँ क्या कह रहे हैं कि क्रियाकलाप दो दशमलव दो में समूह अ द्वारा प्राप्त जो विलयन था वो समूह बी की तुलना में कैसा था, तनु। कौन सा वाला, जो क्रिस्टल फॉर्म में था, ठीक है ना, ओके। चलिए तो अब हम आते हैं अपनी अगली एक्टिविटी की तरफ, जो कि है 2.3 नंबर की एक्टिविटी। इसके पहले की दो हो चुकी है, जिसके बारे में हमने इसके पहले वाली क्लास में जाना था, और अब हम आते हैं अपनी अगली एक्टिविटी को करने। सो बात कुछ इस प्रकार से है कि दो पृथक पृथक बीकरों में 50 ml क्या लेना है, जल लेना है। क्या कहा जा रहा है कि दो अलग अलग बीकर्स लेने हैं और उनमें 50 ml वाटर को डालना है, ml वाटर को डालना है, और एक बीकर में नमक और दूसरे में चीनी अथवा बेरियम क्लोराइड मिलाकर अच्छी तरह उसे मिलवा, मिला लेना है। हमसे क्या बोला है कि एक में क्या लेना है, नमक, और दूसरे में चीनी अथवा बेरियम क्लोराइड जो है उसको मिलाकर अच्छी तरह से मिला लेना है। जब विलेय पदार्थ और अधिक ना घुले, एक कंडीशन ऐसी भी आएगी कि जो विलेय पदार्थ है, अब ये मत कहना कि मैम विलेय क्या होता है, जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही बताया है। सो जब विलेय पदार्थ और अधिक ना घुले तब पाँच डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने के लिए बीकर को गर्म करें। क्या बोल रहे हैं कि पाँच डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने के लिए बीकर को क्या करेंगे, गर्म। अब विलेय पदार्थ को पुनः मिलाना शुरू कर देंगे, वापस से जो विलेय है फिर वो मिलाना शुरू कर देंगे। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर में क्या कर दिया है, चेंज, यानी कि परिवर्तन। क्या किसी दिए गए ताप पर चीनी, नमक अथवा बेरियम क्लोराइड की जल में घोली गई मात्राएं बराबर हैं? ये हमें इसका उत्तर देना है। तो क्या लग रहा है इस पूरे को पढ़कर कि क्या होगा? सो ध्यान से सुनो।
होगा ये कि दोनों बीकरों में क्रमशः नमक और चीनी का संतृप्त विलयन प्राप्त होगा। बिल्कुल सही कहा है कि जो दोनों ही बीकर है उनमें किसका संतृप्त विलयन प्राप्त होगा, नमक और चीनी का। जब इन विलयनों का ताप पाँच डिग्री सेल्सियस बढ़ाएंगे तो इन विलयनों में कुछ विलेय की मात्रा और घोली जा सकती है। क्या बोल रहे हैं कि जब इन विलयन यानी कि सॉल्यूशन में का जो ताप है वो पाँच डिग्री और बढ़ाएंगे तो इन विलयनों में कुछ विलेय की मात्रा और घोली जा सकती है। बिल्कुल सही कहा है, लेकिन चीनी तथा नमक की घोली गई मात्राएं यहाँ पर समान नहीं होंगी, इस बात का ध्यान रखना है ना। चीनी और नमक, चीनी तथा नमक की घोली गई जो मात्राएं होंगी वो इसमें समान नहीं होंगी। इसका कारण क्या है मैम, इसका क्या रीजन है? तो इसका कारण यह है कि एक ही ताप या टेम्परेचर पर भिन्न भिन्न विलेय पदार्थ हो, अलग अलग विलेय पदार्थ है ना ये, क्योंकि अलग अलग बीकर्स में हमने इनका यूज किया था। सो इसका कारण यह है कि एक ही ताप पर भिन्न भिन्न विलेय पदार्थों की घुलनशीलता भी कैसी होती है, उनके घुलने का नेचर भी कैसा होता है, अलग अलग होता है। तो हमने जाना कि दोनों बीकर में क्रमशः नमक और चीनी का हमें संतृप्त विलयन प्राप्त होगा, जो हमें पहले हुआ, ये कब की बात है, टेम्परेचर चेंज करने के पहले। फिर क्या हुआ, जब इन विलयनों का ताप पाँच डिग्री सेल्सियस बढ़ाएंगे तो इन विलयों में कुछ विलय की मात्रा और भी डाली जा सकती है। जब टेम्परेचर में चेंज करेंगे सो विलय कुछ मात्रा में और डल सकता है, लेकिन चीनी और नमक की घोली गई मात्रा यहाँ पर समान नहीं होंगी। इसका कारण यह है कि एक ही टेम्परेचर, एक ही ताप पर भिन्न भिन्न या विभिन्न विभिन्न विलय पदार्थों की घुलनशीलता भी कैसी होती है, अलग अलग होती है। किसी निश्चित तापमान पर उतना ही विलेय पदार्थ घुल सकता है जितना विलयन की क्या होती है, क्षमता। अब मुझे एक बात बताओ, सॉल्यूशन की कैपेसिटी ही नहीं है, उसकी क्षमता ही नहीं है, तो आप कितनी मात्रा में विलेय पदार्थ को मिला पाओगे, नहीं मिला पाओगे। तभी हमने टेम्परेचर को क्या किया, चेंज। अब सुनो, दूसरे शब्दों में दिए गए निश्चित ताप पर यदि विलयन में, सॉल्यूशन में विलेय पदार्थ नहीं घुलता है तो इसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, सैचुरेटेड सॉल्यूशन यानी संतृप्त विलयन कहते हैं। कौन सा विलयन, संतृप्त विलयन कहते हैं। जब विलयन यानी सॉल्यूशन में विलय जो है अत्यधिक मात्रा में न घुले, सो दिए गए निश्चित तापमान पर यदि विलयन में विलेय पदार्थ नहीं घुलता है तो उसे संतृप्त विलयन कहते हैं। विलेय पदार्थ की वह मात्रा जो इस ताप पर संतृप्त विलयन में उपस्थित है उसकी घुलनशीलता कहलाती है। क्या कहलाती है, घुलनशीलता कहलाती है। अब आते हैं आगे, यदि एक विलयन में विलेय पदार्थ की मात्रा संतृप्तता से कैसी हो बेटा, कम हो। क्या बोला है कि एक ऐसा विलयन बेटा, एक ऐसा सॉल्यूशन, सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ा दूंगी, सारे पॉइंट पढ़ा दूंगी, कुछ भी नहीं छोड़ूंगी। तो यदि एक विलयन में विलेय पदार्थ की मात्रा संतृप्तता से कम है तो वही क्या कहलाएगा बेटा, फिर असंतृप्त विलयन कहलाएगा। यदि विलयन में विलेय पदार्थ की सांद्रता संतृप्त स्तर से कम होगी तो उसे असंतृप्त विलयन कहेंगे।
मैम संतृप्त विलयन तो हमें समझ में आ गया, लेकिन ये असंतृप्त विलयन क्या होता है? तो यदि विलयन यानी सॉल्यूशन में विलेय पदार्थ की सांद्रता जो है वो संतृप्त स्तर से भी कम है तो वही उसका क्या होगा, असंतृप्त विलयन होगा। यदि आप किसी विशिष्ट ताप पर एक संतृप्त विलयन में लेंगे और उसमें धीरे धीरे उसे ठंडा करेंगे तो क्या होगा, एक निश्चित ताप पर, है ना, टेम्परेचर पर, किसी विशिष्ट ताप पर, निश्चित नहीं बोलेंगे, विशिष्ट ताप पर हम क्या करेंगे, एक संतृप्त विलयन लेंगे और उसे धीरे धीरे से क्या करना शुरू कर देंगे, ठंडा करेंगे, तो क्या होगा, क्या होगा। उपरोक्त किए गए क्रियाकलाप से हम ये कह सकते हैं कि दिए हुए एक निश्चित तापक्रम पर या तापमान पर पृथक पृथक पदार्थों की विलयन क्षमता भी कैसी होती है, अलग अलग होती है, भिन्न भिन्न होती है। विलायक की मात्रा द्रव्यमान अथवा आयतन में घुले हुए विलेय पदार्थ की मात्रा के को विलयन की सांद्रता कहते हैं। क्या कहा मैंने आपको कि भाई विलयन की सांद्रता क्या होती है? सो विलायक की मात्रा में घुले हुए विलेय पदार्थ की मात्रा को ही हम क्या कहते हैं बेटा, विलयन की सांद्रता कहते हैं। सो सारे पॉइंट क्लियर हो गए, समझ में आ गया। तो हमने पूरी कहानी यहाँ पर जान ली है, हमने इसे अच्छे से देख लिया है। एक चीज़ और, जैसे हमने यहाँ पर यहाँ तक का तो पूरा क्लियर, आगे अभी सांद्रता ही आएगा, लेकिन हमारे सामने 2.3 की जो एक्टिविटी थी हमने पूरा वो अच्छे से पढ़ा। अच्छे से पढ़ने के बाद एक एक का हमने कंक्लूजन जाना, पर ध्यान से सुनेंगे। यदि आप किसी विशिष्ट ताप पर, है ना, किसी विशिष्ट ताप पर एक संतृप्त विलयन लेंगे और इसे धीरे धीरे ठंडा करेंगे तो क्या होगा। तो मैंने जितनी भी कहानी आपको समझाई है उसके तहत एक सटीक आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए और वो आप ही सब मुझे बताएंगे कि इतना पूरा पढ़ने के बाद क्या लगता है क्या होगा, ठीक है ना। इसी से रिलेटेड चाहिए और मुझे पूरा मत छापने लग जाना या पूरा मत बताने लग जाना। Okay, so that's it. Time to time homework किया करो और, और वैसे तो होमवर्क आप सभी करते हैं, बाकायदा रिप्लाई आता है आप सभी का, ऐसा नहीं है कि नहीं आता है, और शेयर भी करते हैं, वीडियो को लाइक भी करते हैं, और यही करते हुए चलना है यदि आप हम सभी के वीडियो और इसी प्रकार से चाहते हैं तो। ओके, सो विलयन की सांद्रता को दर्शाने की दर्शाने की बहुत सी विधियां हैं, लेकिन हम यहाँ सिर्फ तीन विधियों के बारे में ही चर्चा करेंगे। जैसे कौन-कौन से, तो ध्यान से सुनेंगे। अगर हम इसके बारे में बात करें कि इसकी तीन विधियां हैं जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे, जैसे एक द्रव्यमान या विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत की, दूसरा है द्रव्यमान या विलयन के आयतन प्रतिशत की, और तीसरा है विलयन के आयतन या आयतन प्रतिशत की। चलो भाई, तो इसके लिए मैम हमें क्या करना होगा? सो भाई वेरी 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 इंपॉर्टेंट, यहाँ पर इन सभी के फॉर्मूलेज याद करने होंगे, फॉर्मूलाज याद करने होंगे, यानी कि सूत्रों को याद करना होगा। तो द्रव्यमान या विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत के बारे में अगर हम बात करें, इसका फॉर्मूला क्या होता है? विलेय पदार्थ का द्रव्यमान और इसको भाग देना है किससे, विलयन के द्रव्यमान से, और गुणा यानी मल्टीप्लाई किससे करना है, 100 से। सो, आपको ये कंडीशंस मिलेंगी, न्यूमेरिकल्स क्वेश्चंस मिलेंगे जिसमें आपको कुछ चीज़ें गिवन होंगी और एक एक कुछ फाइंड करना होगा या क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चीज़ें फाइंड करनी होंगी। तो हमने क्या जाना कि विलयन की सांद्रता को दर्शाने की बहुत सी विधियां हैं, लेकिन हम यहाँ सिर्फ तीन विधियों पर ही चर्चा कर रहे हैं। एक है द्रव्यमान या विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत की, द्रव्यमान या विलयन के आयतन प्रतिशत की, और एक और अभी हमने जानी। इसके लिए ये फॉर्मूला होगा। द्रव्यमान या विलयन के आयतन प्रतिशत के लिए विलेय पदार्थ का आपको द्रव्यमान लेना है जिसे भाग देना है विलयन के आयतन से, और मल्टीप्लाई यानी गुणा कर देना है इसी से। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? एंड आपको अगर विलयन के आयतन या आयतन प्रतिशत को निकालना है सो विलेय का आयतन लेंगे और विलयन का आयतन लेंगे और भाई मल्टीप्लाई यानी गुणा कर देंगे इससे, ओके, 100 से, ठीक है। अब आते हैं हम हमारी कुछ एग्जाम्पल की तरफ। मैम ये एग्जाम्पल यहाँ अचानक से कहाँ से आ गए हैं? सो बेटा ये एग्जाम्पल अचानक से बिल्कुल भी नहीं आए हैं, ये हमारी आ, इसी ही चैप्टर का पार्ट है। सो मैंने सोचा एक ही एग्जाम्पल है, लगे हाथ कर लेते हैं। सो एक विलयन के 320 ग्राम विलायक जल में 40 ग्राम साधारण नमक विलेय है। अब यहाँ पर विलेय भी है, विलायक भी है और विलयन की सांद्रता का हमें क्या करना है, परिकलन करना है। सो हमने क्या देखा, एक विलयन के 320 ग्राम विलायक जल में हमारे पास क्या है, 40 ग्राम साधारण नमक विलेय है। सो विलेय और विलायक है हमारे पास और हमें क्या निकालना है, विलयन की सांद्रता। चलो भाई निकालते हैं। होता यह है भाई, विलेय पदार्थ का द्रव्यमान 40 ग्राम है और विलायक यानी जल का द्रव्यमान हम जानते हैं 320 ग्राम है। तो हम विलयन का द्रव्यमान निकाल लें ताकि फॉर्मूले में पुट करने में हमें क्या हो, आसानी हो, क्योंकि सीधे अगर विलयन के द्रव्यमान की बात करें तो वो तो नहीं दिया है, तो वो कैसे निकलेगा? ऑब्वियस सी बात है, विलेय पदार्थ का द्रव्यमान को प्लस कर देंगे विलायक पदार्थ के द्रव्यमान से, यानी 40 में 320 प्लस करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कितना आएगा, 360 ग्राम आएगा। कहानी क्लियर हुई? चलो अब हमसे कह रहे हैं कि विलयन का द्रव्यमान हमें प्रतिशत में बताइए। फॉर्मूला अभी हमने जाना, विलेय पदार्थ का द्रव्यमान लेंगे और भाग दे देंगे विलयन के द्रव्यमान से और गुणा कर देंगे 100 से। अब आपके पास विलेय पदार्थ का द्रव्यमान ये दिया ही है 40 ग्राम है और विलयन का द्रव्यमान आपको कितना दिया है 360, और हम इससे किससे मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से। मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा रिजल्ट कुछ इस प्रकार से निकल कर आएगा जो कि आपके सामने ऐसे है। दैट्स इट. तो ये हमारा एक न्यूमेरिकल था, आई होप क्लियर हो गया होगा।
नाउ नेक्स्ट आते हैं हम अपने अगले पॉइंट की तरफ, जो कि है निलंबन क्या है। आपने निलंबन वर्ड कई बार सुना है, है ना, सस्पेंशन का नाम सुना है, लेकिन क्या आपने सोचा है कि निलंबन यानी सस्पेंशन होता क्या है? मैम इसे हम कैसे समझेंगे? सो, अब जब हमारी एक्टिविटी चल रही थी 2.2, उसमें भी ये नाम आया था। मैंने कहा था बेटा पेशेंस रखना, हर एक सेक्शन कवर कराऊंगी। देखो होता चल रहा है ना कवर, बिल्कुल होगा, और इस वीडियो में तो और भी ज़्यादा होगा। तो निलंबन क्या है? क्रियाकलाप 2.2 में समूह स के द्वारा पाया गया विषमांगी घोल जो ठो ठोस द्रव्य में परिक्षेपित हो जाता है, वही क्या कहलाता है? निलंबन। हमने रिजल्ट देखा था ना, Solution बना था, निलंबन बना था, है ना, कोलाइडी विलयन बना था, याद करिए। सो यस, हमने जाना था कि स के द्वारा पाया गया जो विषमांगी घोल था वही हमारा क्या कहलाया था? निलंबन। निलंबन एक क्या होता है? विषमांगी मिश्रण होता है। जैसे विलयन के बारे में भी हमने जाना था, है ना, कि विलयन क्या होता है, एक समांगी मिश्रण पढ़ा था। निलंबन क्या होता है? एक विषमांगी मिश्रण है जिसमें विलय पदार्थ कण घुलते नहीं हैं, जिसमें विलय के पदार्थ के कण जो है भाई वो घुलते नहीं हैं, बल्कि माध्यम की समष्टि में क्या हो जाते हैं? निलंबित ही रहते हैं। ये निलंबित कण आंखों से देखे जा सकते हैं, बिल्कुल आप इसमें देख पा रहे होंगे कि कण हमें आसानी से दिखाई दे रहे हैं। एक पानी लेंगे, उसमें आटा डालेंगे तो उसके जो पार्टिकल्स या कण है ऑब्वियस सी बात है हमें आसानी से दिखाई देंगे। ओके, अब हम इसके गुणधर्म जानते हैं बेटा, इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में करते हैं बात कि जो निलंबन या सस्पेंशन है इनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। सबसे पहली फर्स्ट, यह एक विषमांगी मिश्रण है। हाँ जी, मैम ने अभी आपको बताया है कि यह एक विषमांगी मिश्रण है, प्रॉपर्टीज में सबसे पहले यही लिखोगे। दूसरा, ये कण आंखों से देखे जा सकते हैं। जी हाँ, इन्हें हम हमारी आंखों से देख सकते हैं। दूसरा, तीसरा, ये निलंबित कण प्रकाश की किरणों को फैला देते हैं जिससे उसका मार्ग दृष्टिगोचर हो जाता है। हाँ बिल्कुल हो जाता है। ये जो निलंबित कण होते हैं ना, इनके जो पार्टिकल्स हैं, ये प्रकाश की किरणों को आसानी से क्या कर देते हैं, फैलाने का काम कर देते हैं, जिसके कारण उसका जो मार्ग है वो हमें दृष्टिगोचर हो जाता है। जब इसे शांत छोड़ देते हैं तब ये कण नीचे की ओर क्या हो जाते हैं भैया, बैठ जाते हैं, अर्थात निलंबन अस्थायी होता है। क्या बोला है कि निलंबन कैसा है, अस्थायी। जब हम इसे ऐसे छोड़ देंगे ना, शांत छोड़ देंगे तो ये नीचे बैठना शुरू कर जाते हैं, यानी कि निलंबन कैसे होते हैं, अस्थायी होते हैं। छानन विधि के द्वारा इन कणों को मिश्रण से आसानी से क्या कर सकते हैं हम, पृथक। सो निलंबन के कण अलग हो सकते हैं, जी हाँ, लेकिन किस विधि के द्वारा, छानन विधि के द्वारा। जब किसी कण जब सभी कण नीचे बैठ जाते हैं तो निलंबन ऑब्वियस सी बातें समाप्त हो जाता है तथा विलयन में प्रकाश की किरण का प्रकीर्णन रुक जाता है। फिर यहाँ पर प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होगा क्योंकि निलंबन के जितने भी कण थे, पार्टिकल्स है, वो सारे के सारे क्या हो गए, नीचे बैठ गए। तो जब प्रकाश आएगी ना तो प्रकाश जो है आ, हमें गुजरती हुई नहीं दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि यहाँ प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि जितने भी पार्टिकल्स या कण थे वो सारे के सारे एक स्थान पर नीचे बैठ गए हैं। अगेन इसे फिर से सुनेंगे, बहुत ध्यान से सुनेंगे बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। निलंबन की प्रॉपर्टीज क्या होती है? तो ये एक विषमांगी मिश्रण है, ये कण आंखों से देखे जा सकते हैं। ये निलंबित कण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं जिससे उसका मार्ग दृष्टिगोचर हो जाता है। जब हम इसे शांत छोड़ देते हैं तो ये नीचे बैठ जाते हैं और इसमें जो निलंबन है वो अस्थायी होता है। छानन विधि के द्वारा इनके कणों को हम इससे अलग कर सकते हैं। ओके, चलिए अब आते हैं आगे। कोलाइडल विलयन क्या है? चलो भाई, इतने कोलाइडल विलयन क्या है तो अब हम इसके बारे में जानते हैं। काफी सारी चीजें पढ़ ली, क्यों ना अब हम इसी को ही समझे जहां टिंडल इफेक्ट भी हमें पता होना चाहिए। सो बेटा क्लास 9th में हो अभी पढ़ लो, क्योंकि सेम यही चीज आपको क्लास 10th में भी मिलेगी। यस, हमें ये क्लास 10th में भी पढ़ना होगा। ओके, सो क्रियाकलाप 2.2 में समूह द के द्वारा प्राप्त मिश्रण को ही कोलाइड या हम कोलाइड विलयन हमने उसे नाम दिया था। जैसे हमने जाना था ए और बी, अ और बा ने हमें विलयन यानी Solution दिया था। स की बात करें तो निलंबन मिला था और डी यानी द की बात करेंगे तो हमें क्या मिला था, कोलाइडल विलयन मिला या हम कहें कोलाइड मिला। कोलाइड के कण विलयन में समान रूप से फैले होते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा है कि जो कोलाइड के कण होते हैं वो विलयन यानी कि Solution में आसानी से क्या होते हैं, फैले होते हैं। इसी के साथ निलंबन की अपेक्षा कणों का आकार छोटा होने के कारण यह मिश्रण समांगी प्रतीत होता है। अगर हम बेटा निलंबन यानी कि जो सस्पेंशन है इसकी अपेक्षा अगर हम देखें तो कणों का आकार छोटा होने के कारण यह मिश्रण समांगी सा प्रतीत होता है, लेकिन वास्तविकता में विलयन विषमांगी मिश्रण है, जैसे कि मिल्क। जैसे कि इसमें क्या आ जाएगा, मिल्क यानी कि दूध। कोलाइडल कणों के छोटे आकार के कारण हम इसे आंखों से देख नहीं पाते हैं, लेकिन ये कण प्रकाश की किरण को आसानी से फैलाने का काम जरूर करते हैं। जैसा कि हमने क्रियाकलाप 2.2 में एग्जाम्पल हमने देखा था उनकी कंडीशंस के अकॉर्डिंग, और आप यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पर देखा है कि ये ए कंडीशन बी कंडीशन दोनों सामने, जहां हम देख रहे हैं कि ए में क्या है कॉपर सल्फेट का विलयन और बी में क्या है दूध और पानी का मिश्रण है। इसमें क्या है कॉपर सल्फेट का विलयन है और इसमें क्या है दूध और पानी का मिश्रण है। तो हमने देखा कॉपर सल्फेट का विलयन टिंडल प्रभाव नहीं दर्शाता है, ये टिंडल प्रभाव नहीं दर्शा रहा है। वहीं अगर हम दूध और पानी के मिश्रण की बात करेंगे सो यस, यहाँ पर जो छोटे छोटे पार्टिकल्स है वो प्रकाश को फैलाने का काम करेंगे और यहाँ पर टिंडल प्रभाव हमको दिखेगा ही दिखेगा।
समझ पाए कि नहीं समझ पाए? ओके, नेक्स्ट आते हैं, ये वाली कहानी भी हमारी होती है फिनिश। कोलाइडी कणों के छोटे आकार के कारण हम इसे आंखों से नहीं देख पाते, लेकिन ये कण प्रकाश की किरणों को आसानी से फैला देते हैं, जैसा कि हम पहले जान चुके हैं। ओके, सो नाउ प्रकाश की किरण का फैलना ही क्या कहलाता है भैया? टिंडल प्रभाव कहलाता है। क्लास टेंथ में फिजिक्स में हमें ये पढ़ना होगा टिंडल इफेक्ट के बारे में, लेकिन नाइन्थ में हमने अच्छे से पढ़ लिया तो अब टेंथ में प्रॉब्लम नहीं आएगी। टिंडल नामक वैज्ञानिक ने ही इसकी खोज की थी और इन्हीं के नाम पर इसका नाम पड़ा है क्या? टिंडल इफेक्ट, यानी कि टिंडल प्रभाव। एक कमरे में छोटे छिद्र के द्वारा जब प्रकाश की किरण आती है तब वहां पर हम टिंडल प्रभाव को देख सकते हैं। एक कमरा है और मान लीजिए कि वो पूरी तरह से पैक है, लेकिन एक छोटू सा होल जो है वहां पर जो है वो बाहर की रोशनी उससे कहाँ आ रही है, अंदर आ रही है, और वो हमें आती हुई गुजरती हुई प्रॉपर दिखाई देगी। एक बंद कमरे में मान लो अंधेरा है, ऐसा हम एग्जाम्पल लेते हैं, एक छोटू सा हॉल होल है, उसमें छिद्र है और जो उस छिद्र से ना लाइट यानी कि प्रकाश जो है, सनलाइट जो है अंदर आ रही है। आप कभी नोटिस करना, हमें क्लियर आती हुई दिखाई देगी, क्योंकि वहां पर क्या काम करता है टिंडल इफेक्ट यानी कि टिंडल प्रभाव। जो हमारे रूम या हमारे कमरे में जो पार्टिकल्स होंगे वो उस प्रकाश को और ज़्यादा फैलाते हैं, जिसके कारण वो हमें क्लियर आती हुई दिखाई देती है। ये कमरे में मौजूद धूल और कार्बन के कणों के द्वारा प्रकाश के फैलने के फैलने के कारण होता है। जब एक घने जंगल के आच्छादन से सूर्य की किरण गुजरती है तब हम टिंडल प्रभाव को वहां पर भी देख सकते हैं। जंगल के कोहरे में छोटे-छोटे जल के कण होते हैं जो कि कोलाइडल, कोलाइड कणों के समान ही क्या करते हैं, व्यवहार करते हैं। ओके, सो नाउ हमारी कुछ अब यहाँ पर सारणी है, कोलाइड्स के समा, सामान्य उदाहरण हम यहाँ जानेंगे जो कि आपके सामने है। ये आपको परिक्षिप्त प्रवस्था दिख रही होगी जहाँ पर आपको द्रव ठोस गैस, द्रव ठोस गैस, द्रव ठोस ऐसे करके ये दिख रहा है। ये परिक्षेपण माध्यम है बेटा, आपके सामने परिक्षेपण माध्यम है। ये है प्रकार, प्रकार aerosol, aerosol foam, emulsion, sol, foam, gel और ठोस सोल। अब इनके एग्जाम्पल क्या है? अगर परिक्षिप्त प्रावस्था ये है, द्रव परिक्षेपण माध्यम है गैस, प्रकार है एरोसोल, तो इसके एग्जाम्पल क्या क्या है? कोहरा, बादल, कुहासा। इसके एग्जाम्पल क्या क्या है? धुआं, स्वचालित वाहन का निथार हो गया। अगर परिक्षिप्त प्रावस्था गैस है और परिक्षेपण माध्यम जो है वो द्रव है और प्रकार है फॉर्म, तो यहाँ से क्या प्राप्त होगा एग्जाम्पल में? शेविंग क्रीम। ऐसे करके बेटा ये सारे हमें वन बाय वन करके पढ़ने हैं। और जहां तक मैं आपको बता सकती हूँ, जब मैं आपको इनके पाठ्यगत प्रश्न करवाऊंगी, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस कराऊंगी या मैं एमसीक्यूज एमआईक्यूज कराऊंगी, ये सारे आपको वहां पर इससे रिलेटेड चीजें मिलेंगी और कुछ तो यही डायरेक्ट आपको मिल जाएंगी, है ना। इसी तरह से हमें दूध, फेस क्रीम, ये भी इसके बारे में पता चलता है कि अगर परिक्षिप्त प्रावस्था द्रव है, परिक्षेपण माध्यम भी क्या है, द्रव है, और प्रकार है इमल्शन, तो यहाँ से क्या मिलेगा, दूध, और इसके एग्जाम्पल फेस क्रीम हो सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें परिक्षिप्त प्रावस्था ठोस, परिक्षेपण माध्यम द्रव और प्रकार क्या है भाई, सोल, तो यहाँ से मैग्नीशिया, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, इसी के साथ साथ मैग्नीशिया मिल्क बोल सकते हैं, या कीचड़ प्राप्त होगा, ये इसके एग्जाम्पल है। तो फॉर्म हो गया, रबड़ स्पंज, प्यूमिस हो गया, है ना, या फिर जेली हो गया, पनीर हो गया, मक्खन हो गया, रंगीन रत्न पत्थर हो गया, दूधिया कांच हो गया। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो आपको इसके इससे कनेक्ट करके मैच करके याद करने होंगे, जिसकी मैंने आपको यहाँ पर चार्ट बता दिया है। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं कोलाइड के गुणधर्म। इसकी प्रॉपर्टीज को जानने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज की यस, ये एक विषमांगी मिश्रण ही होता है। कोलाइड के कणों का आकार इतना ज्यादा छोटा होता है कि ये पृथक रूप से आंखों से नहीं देखे जा सकते हैं, बिल्कुल अलग से ये आंखों से नहीं देखे जा सकते हैं, ये बहुत छोटे होते हैं। ये इतने बड़े होते हैं कि प्रकाश के किरण को फैलाते हैं, हैं तो छोटे लेकिन इतने तो बड़े हैं कि ये प्रकाश के किरण को आसानी से फैला सके, जो निलंबन में नहीं होता था, है ना। तथा उसके मार्ग को दृश्य बनाने में भी ये सहायता करते हैं। जब इनको शांत छोड़ दिया जाता है तब ये कण तल पर बैठते हैं, अर्थात ये कैसे होते हैं, स्थायी होते हैं, है ना। तब ये कण जो है वो तल पर बैठते हैं, अर्थात ये स्थायी होते हैं। ये छानन विधि द्वारा मिश्रण से अलग नहीं किया जा सकता। हमने पानी लिया, उसमें दूध डाला, अगर हम छानन विधि का प्रयोग करके दूध अलग पानी अलग करेंगे तो वो हम कर सकते हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। सो ये छानन विधि के द्वारा मिश्रण से पृथक नहीं किए जा सकते, किंतु एक विशेष विधि अपकेंद्रीकरण तकनीक जो कि क्रियाकलाप 2.5 द्वारा पृथक किए जा सकते हैं। सो बेसिकली अभी हमने ये वाला क्रियाकलाप नहीं पढ़ा है, जब पढ़ेंगे तो इसके बारे में भी हम जानेंगे। ओके, नेक्स्ट आते हैं कोलाइडल विलयन परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम से बनता है। विलयन विलेय पदार्थ की तरह का घटक या परिक्षिप्त कण जो कि कोलाइड कोलाइडल रूप में रहता है उसे परिक्षिप्त प्रावस्था कहते हैं, तथा वह घटक जिसमें परिक्षिप्त प्रावस्था कैसी होती है बेटा, निलंबित रहती है, उसे हम परिक्षेपण माध्यम कहते हैं। दोनों की परिभाषा कई बार पूछ ली जाती है, परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम। तो हो सकता है कि अति लघुत्तरी, दीर्घोत्तरी में या लघुत्तरी में दोनों ही आपको दे दें या एक एक करके भी आ सकता है। कोलाइडल को परिक्षेपण माध्यम जैसे ठोस, द्रव या गैस की अवस्था और परिक्षिप्त प्रावस्था के अनुसार वर्गीकृत वर्गीकृत किया जाता है। ओके, नाउ दैट्स इट, आज के लिए इतना ही। यहाँ पर होता है फाइनली हमारा चैप्टर कंप्लीट, और chapter complete sorry topic complete होता है यहाँ पर हमारा। आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। आपको निलंबन, कोलाइडल विलयन जो होता है, विलयन क्या होता है, सबकी कहानी समझ में आ गई होगी। कुछ फॉर्मूले सॉल्यूशन में मैंने सांद्रता के बताए हैं और भी कई सारी चीज़ों के बताए हैं, वो आपको क्लियर हो गए होंगे। वीडियो कैसे लगी इसे लाइक ज़रूर करिएगा, इसे शेयर ज़रूर करिएगा, एंड वेरी इंपॉर्टेंट यदि चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो वो भी ज़रूर से ज़रूर करिएगा। वाईटी पर बेटा आप हमारी क्लासेस ले सकते हैं एंड वेरी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन के थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं।
एंड वेबसाइट के थ्रू भी आप हमसे जुड़कर हमारी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं, क्योंकि Magnet Brains India's number one hundred percent free online education platform. ये हैं कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स जहां आप मैग्नेट ब्रेन्स से जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ ई नोट्स और ई बुक के लिंक आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एंड ये हैं हमारे top courses English Hindi medium के, जैसे CBSE board, Delhi board, bihar board, UP board, mb board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course and spoken English. So आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। अपने प्यारे प्यारे से कमेंट ज़रूर करिएगा और जो होमवर्क दिया है उसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। Thank you class.